डियर स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Class 12th के लिए सब्जेक्ट physics को पढ़ना। जैसा कि आप जानते हैं, अभी हम लोग Class 12th में आ, इसके पिछले क्लास में लेंस मेकर फार्मूला को सिद्ध किए थे और that is a very very important points कि आखिर लेंस मेकर फार्मूला क्या होता है, लेंस मेकर सूत्र क्या होता है। तो हम लोग हम लोगों ने पढ़ा कि लेंस मेकर सूत्र क्या होता है, तो one by F is equal to mu two by mu one minus one into one by R one minus one by R two. ठीक है, ये हम लोगों का लेंस मेकर सूत्र है। अब लेंस मेकर फार्मूला तो पता हो गया, म्यू टू बटा mu one minus one bracket one by R one minus one by R two. ये हम लोगों को लेंस मेकर फार्मूला है, लेंस मेकर सूत्र है। अब इस लेंस मेकर सूत्र पर आधारित आज हम लोग आंकिक प्रश्न यानी कि न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को देखने वाले हैं। तो सबसे पहले जानना चाहिए कि एफ क्या है दोस्त। तो एफ का मतलब होता है फोकस दूरी, ठीक है। और म्यू टू का मतलब क्या होता है, ये होता है द्वितीयक माध्यम यानी कि दूसरा माध्यम, द्वितीयक माध्यम। और म्यू वन का मतलब होता है प्राथमिक माध्यम, प्राथमिक माध्यम। और आर वन का अगर बात किया जाए तो ये है प्राथमिक वक्रता त्रिज्या यानी प्रथम वक्र, वक्रता त्रिज्या, प्रथम वक्रता त्रिज्या। और ये are to क्या है, ये है द्वितीय वक्रता त्रिज्या, ठीक है। यानी कि वो बात किया जाए तो एफ का मतलब होता है फोकस दूरी, म्यू टू का मतलब द्वितीयक माध्यम, म्यू वन प्राथमिक माध्यम, आर वन प्रथम वक्रता त्रिज्या और are to द्वितीय वक्रता त्रिज्या। तो यही सबको मिलाकर, यही सब में संबंध जो बतलाता है वो है लेंस मेकर सूत्र। अब लेंस मेकर सूत्र या तो ऐसे सवाल में आएगा कि लेंस मेकर सूत्र को सिद्ध करें, या फिर ऐसे बोल सकता है कि सिद्ध कीजिए कि एक बटा एफ बराबर म्यू टू बटा म्यू वन माइनस वन और वन बटा R one minus one by R two. तो सीधा सीधा हो क्या सकता है, सबसे पहले हो सकता है कि भी और यू दे सवाल में, यानी कि प्रतिबिंब दूरी दे, यू दे और आर वन और are to दे, ठीक है, और म्यू टू दे और म्यू वन पूछ दे। तो अब भी और यू का यूज करके आप एफ निकालिएगा और एफ निकाल कर हम लोग पुट करेंगे। तो चलिए कुछ क्वेश्चंस को नोट्स करते हैं। क्वेश्चन लिखा जाए, किसी अवतल दर्पण के सामने, अवतल लेंस, सॉरी लेंस, किसी अवतल लेंस के सामने, किसी अवतल लेंस के सामने, 10 सेंटीमीटर की दूरी पर 10 सेंटीमीटर की दूरी पर कोई वस्तु रखी है, कोई वस्तु रखी है जिसका प्रतिबिंब जिसका प्रतिबिंब जिसका प्रतिबिंब 12 सेंटीमीटर की दूरी पर बन रहा हो तो 12 सेंटीमीटर की दूरी पर बन रहा हो तो इस लेंस का प्राथमिक माध्यम ज्ञात करें यदि, प्राथमिक माध्यम ज्ञात करें यदि इसकी द्वितीयक माध्यम, इसकी द्वितीयक माध्यम 2.5 हो और और इनकी प्राथमिक और द्वितीयक वक्रता त्रिज्या क्रमशः, प्राथमिक और द्वितीयक वक्रता त्रिज्या क्रमशः क्रमशः 4 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर हो, 4 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर हो। देखिए सवाल में क्या बोल रहा है, एक अवतल लेंस है जिसका u हमें दिया है, कितना वस्तु पर माइनस लगाकर लिखिएगा जितना वैल्यू दिया है वस्तु दूरी, v का वैल्यू माइनस लगाकर जितना दूरी पर प्रतिबिंब बन रहा है। अब v और u का यूज करके सबसे पहले आप f निकालिएगा। अब u और v का यूज कैसे करेंगे, तो लेंस सूत्र लगाइएगा आप। लेंस सूत्र क्या होता है, one by V minus one by U बराबर वन बाई एफ। यहाँ से आप एफ का मान निकाल लीजिएगा। एफ का मान जैसे ही निकलेगा, अब आप चलिएगा किसमें, लेंस मेकर सूत्र में। लेंस मेकर सूत्र क्या होता है, तो one by F mu two by mu one minus one और one by R one minus one by R two. तो एफ का तो वैल्यू दे दिया इस ये वाला से, लेंस सूत्र से एफ का मान निकालिए, और द्वितीयक माध्यम हम लोगों को दिया हुआ है लेकिन प्राथमिक माध्यम पूछा जा रहा है, तो ये पूछ रहा है तो इसको म्यू वन का म्यू वन छोड़ दीजिएगा और माइनस वन को माइनस वन ही रहने देना है, और वन बटा आर वन, आर वन का वैल्यू हम लोगों को दिया है चार और are to का वैल्यू अभी हम लोग को दिया है, तो यहाँ रख कर और आप म्यू वन का वैल्यू निकाल दीजिएगा। तो इस तरीके से लेंस मेकर फार्मूला को जो यूज है वो हम लोग डायरेक्टली भी कर सकते हैं, इनडायरेक्टली भी कर सकते हैं। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन रहा। चलिए सेकेंड क्वेश्चन लिखा जाए। सेकेंड क्वेश्चन लिखेंगे, यदि कोई गोलीय लेंस, यदि कोई गोलीय लेंस जिसके जिसके प्राथमिक और द्वितीयक, प्राथमिक और द्वितीयक माध्यम का अनुपात, माध्यम का अनुपात एक अनुपात दो है, एक अनुपात दो है और और इनकी वक्रता त्रिज्या क्रमशः, इनकी वक्रता त्रिज्या क्रमशः दो सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर है। इनकी वक्रता त्रिज्या क्रमशः दो सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर है। तो इस गोलीय लेंस की, तो इस गोलीय लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। इस गोलीय लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि क्या क्वेश्चन बोल रहा है। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक गोलीय लेंस है, ठीक है, और इस गोलीय लेंस में सबसे पहला बात बोल रहा है कि जो गोलीय लेंस कहीं भी हो लेकिन उसका प्राथमिक माध्यम और द्वितीयक माध्यम का अनुपात हमको दिया है, यानी कि प्राथमिक माध्यम को म्यू वन कहते हैं और द्वितीयक माध्यम को म्यू टू कहते हैं। ये दोनों का अनुपात जो हम लोगों को दिया हुआ है एक अनुपात दो दिया हुआ है। इसलिए आप मान लीजिएगा कि माना कि म्यू वन बराबर एक्स तो म्यू टू बराबर कितना, टू एक्स, एक्स हो गया और टू एक्स हो गया। अब फिर बोला जा रहा है कि इसका जो वक्रता त्रिज्या है, वक्रता त्रिज्या कितना कितना है, तो इसका जो वक्रता त्रिज्या है यानी कि आर वन का वैल्यू हम लोगों को दो सेंटीमीटर दिया है और are to का वैल्यू तीन सेंटीमीटर दिया है, तब इसका फोकस दूरी कितना होगा। तो इसका फोकस कैसे निकालेंगे, तो लेंस मेकर फार्मूला से। क्या है लेंस मेकर फार्मूला, तो एक बटा एफ ब्रैकेट म्यू टू बटा म्यू वन माइनस में वन बटा ब्रैकेट में फिर से एक बटा आर वन माइनस एक बटा are to, ठीक है। अब यहाँ म्यू टू कितना है, तो म्यू टू हम लोगों को का टू एक्स है, तो टू एक्स रखिएगा यहाँ एक्स और माइनस एक और वन बटा आर वन माइनस वन बटा are to, x x cut जाएगा तो दो में से एक गया तो एक, ऐसे करके सबका वैल्यू पुट करके यहाँ से एफ का वैल्यू निकाल दीजिएगा, तो सिंपल वे में क्वेश्चन बन जाएगा। चलिए फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा जाए। यदि किसी गोलीय लेंस के सामने, यदि किसी गोलीय लेंस के सामने कोई वस्तु कोई वस्तु 15 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, 15 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है तो तो इस लेंस से प्रतिबिंब की दूरी ज्ञात कीजिए, इस लेंस से प्रतिबिंब की दूरी ज्ञात कीजिए। यदि यदि इन लेंसों के दोनों माध्यमों का अनुपात, इन लेंसों के दोनों माध्यमों का अनुपात दो अनुपात तीन है और और इनकी वक्रता त्रिज्या का अनुपात, इनकी वक्रता त्रिज्या का अनुपात तीन अनुपात चार है, तीन अनुपात चार है। चलिए, ये क्वेश्चन सबसे मस्ट है और समझने वाला है। सबसे पहले क्या बोला बोला जा रहा है कि एक लेंस है और उसका वस्तु दूरी 15 सेंटीमीटर है, यानी कि माइनस पंद्रह सेंटीमीटर। भी का मान निकालना है, प्रतिबिंब दूरी निकालना है। कब? जब हमें दोनों माध्यम का अनुपात दिया है, यानी कि म्यू वन अनुपात म्यू टू का मान दिया है दो अनुपात तीन, ठीक है। तो आप मान लीजिएगा कि माना कि म्यू वन बराबर टू एक्स और म्यू टू बराबर थ्री एक्स, ठीक है। फिर क्या बोला कि इनकी त्रिज्याओं का अनुपात, वक्रता त्रिज्या का अनुपात, यानी कि आर वन अनुपात आर टू तीन अनुपात चार है। तो अब की बार इसको भी मान लीजिए कि माना आर वन का मान थ्री वाई, क्योंकि हम एक्स तो पहले ही मान चुके हैं, तो अब की वाला अनुपात को वाई मान लीजिएगा, तो आर टू बराबर फोर वाई, ठीक है। अब ऐसा कीजिएगा, सबसे पहले लेंस मेकर सूत्र से एफ निकाल लीजिए। अब एफ कैसे निकलेगा तो बताते हैं। वन बाई एफ बराबर म्यू टू बटा mu one minus one one by R one minus one by R two. इस म्यू टू के जगह पे आप रख दीजिएगा थ्री एक्स और म्यू वन के जगह पे टू एक्स और आर वन के जगह पे थ्री वाई और are to के जगह पे फोर वाई। और सबका एलसीएम लेकर यहाँ खुद एक्स एक्स कट जाएगा, तो इस तरीके से यहाँ से एफ का मान निकल जाएगा। जब एफ का मान निकल जाएगा और यहाँ पे यू का मान दिया हुआ है, तो एफ का मान नहीं निकल, सॉरी we का मान नहीं निकल जाएगा, यानी कि एफ का मान कौन चीज़ से निकालना है, तो लेंस मेकर सूत्र से एफ का मान निकाल लीजिए और यू का मान सवाल में दिया हुआ है, और फिर v का वैल्यू आप यहाँ से निकाल लीजिए लेंस सूत्र से one by V minus one by U बराबर वन बाई एफ।
इसका यूज करके आप निकाल सकते हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो हम लोग इसको इजी में बना सकते हैं। सबसे लेंस, सबसे पहले लेंस मेकर फार्मूला का यूज करके एफ निकालिए, और एफ अगर निकल जाता है तब हम फिर से लेंस सूत्र लगाएंगे, क्योंकि यू का वैल्यू दिया है और वी निकालना है। तो दोस्तों ये सब सारा जो दो तीन क्वेश्चंस किए हम लोग, ये सभी हम लोगों का लेंस मेकर सूत्र पर आधारित कुछ प्रश्न थे। तो दोस्तों लेंस मेकर फार्मूला को आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। इससे रिलेटेड तो न्यूमेरिकल्स का चांस कम है, लेकिन वो फार्मूला सिद्ध करने के लिए एकदम हंड्रेड परसेंट आ सकता है, इसलिए इसको आप बार बार प्रैक्टिस कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, और फिर मिलते हैं अगले क्लास में अगले टॉपिक्स के साथ। तो धन्यवाद।